हेलो एवरीवन, सो आज हम सीखने वाले हैं होम टैब के styles group के बारे में। फॉर एग्जांपल, जब अगर हम कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं, उस डॉक्यूमेंट में अगर हमें हेडिंग क्रिएट करना हो तो हम क्या करते हैं, पहले हम उस हेडिंग को एंटर कर देते हैं, उस हेडिंग को फिर हम फॉर्मेट करते हैं, राइट। सो फॉर्मेटिंग हम कैसे करते हैं? सो उसके लिए हम कलर चूज़ करते हैं, उसका फॉन्ट स्टाइल चूज़ करते हैं, उसे बोल्ड रखना है या फिर इटालिक रखना है, ये चूज़ करते हैं, राइट। पर अगर हम यहाँ पर इन स्टाइल्स को यूज़ करके हमारी हेडिंग क्रिएट करते हैं तब हमें ये सब करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, क्योंकि यह स्टाइल्स प्री डिफाइंड कॉम्बिनेशन है एक, एक फॉन्ट का या फिर कलर का या फिर साइज़ का, जो हम अप्लाई करते हैं अपने टेक्स्ट को। जब हम इन स्टाइल्स को यूज़ करके अपनी डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तब वह और भी प्रोफेशनल लगती है। सो, अब हम देखेंगे कि हम स्टाइल्स को कैसे यूज़ करते हैं। सो, जिस भी टेक्स्ट को आपको फॉर्मेट करना है इन स्टाइल्स को यूज़ करके, तो पहले आप उस टेक्स्ट को सेलेक्ट कीजिए या फिर अपना कर्सर उस टेक्स्ट के बिगिनिंग में रखिए। सो, उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर आकर स्टाइल के मोड ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक कीजिए। तो आपको अपने टेक्स्ट के लिए जो भी स्टाइल चाहिए उसे आप यहाँ पर से सेलेक्ट करें, तब वह स्टाइल आपके टेक्स्ट को अप्लाई हो जाएगी। अगर हम चाहें तो इन स्टाइल्स को जो भी यहाँ पर है उसकी डिज़ाइन हम चेंज कर सकते हैं, उसे हम मॉडिफाई कर सकते हैं और हम एक नया स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। पहले हम देखेंगे कि हम इस स्टाइल को कैसे मॉडिफाई करते हैं। सो, जिस भी स्टाइल को आपको मॉडिफाई करना है आप उस पर राइट क्लिक कीजिए और आप यहाँ पर क्लिक करें मॉडिफाई पर। सो, यहाँ पर ये डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है और यहाँ पर आपको जो भी चेंजेस करना है उसे आप कर सकते हो। अगर आप उस स्टाइल का नेम चेंज करना चाह रहे हो वो आप यहाँ पर कर सकते हो, या फिर उसकी फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाह रहे हो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हो, या फिर आप उसका कलर चेंज करना चाह रहे हो तो वो भी आप यहाँ पर से कर सकते हो। ये सब करने के बाद आप ओके पर क्लिक कीजिए, तब वह स्टाइल मॉडिफाई हो जाएगी। सो, हमें ये स्टाइल्स बेटर लग रहे हैं तो हम यहाँ पर कुछ ही मॉडिफाई नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ आपको बता रहे हैं अगर आप मॉडिफाई करना चाह रहे हैं तो आप इस तरह कर सकते हैं। सो, इस तरह से हम एक स्टाइल को मॉडिफाई करते हैं, उसमें चेंजेस कर सकते हैं जो भी हमें करना हो। सो नेक्स्ट हम देखेंगे कि हम खुद का एक स्टाइल कैसे क्रिएट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम चाहते हैं कि यहाँ स्टाइल्स में अगर हमारा क्रिएट किया हुआ स्टाइल भी अपीयर हो, अगर हमें वो भी यूज़ करना है तो वो हम क्रिएट कर सकते हैं। सो, अब हम देखेंगे हम एक नया स्टाइल कैसे क्रिएट करते हैं। सो, एक नया स्टाइल क्रिएट करने के लिए आप यहाँ स्टाइल्स की बॉटम राइट कॉर्नर एरो पर क्लिक कीजिए। जब हम इस एरो पर क्लिक करते हैं तब, तब यहाँ स्टाइल्स का एक टास्क पेन ओपन होगा और यहाँ पर आप यहाँ बॉटम में आप यहाँ क्लिक करें न्यू स्टाइल बटन पर। जब हम यहाँ न्यू स्टाइल पर क्लिक करते हैं यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और यहाँ पर आप अपने स्टाइल का नाम एंटर करें। जो भी नाम आप एंटर करना चाहते हो अपने नए स्टाइल के लिए उसका नाम आप यहाँ पर एंटर कीजिए। फॉर एग्जाम्पल हम उसका नाम यहाँ पर एंटर करेंगे न्यू स्टाइल। यहाँ पर देखिए आप स्टाइल बेस्ड ऑन, ये स्टाइल बेस्ड है हेडिंग वन पर। सो ये सब करने के बाद आपको जो भी फॉर्मेटिंग अपने नए स्टाइल के लिए चाहिए उसे आप यहाँ पर से सिलेक्ट करें।
आप यहाँ फॉन्ट स्टाइल भी चूज़ कर सकते हो, यहाँ पर उसकी साइज़ भी चूज़ कर सकते हो, बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन ये भी चूज़ कर सकते हो। सो, जो कुछ भी फॉर्मेटिंग उस नए स्टाइल के लिए चाहिए उसे सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ ओके पर क्लिक कीजिए, तब वह स्टाइल आपके सेलेक्टेड टेक्स्ट को अप्लाई हो जाएगी। सो, उसके साथ साथ जो भी हम अब नया स्टाइल क्रिएट करे हैं वो यहाँ पर हमें स्टाइल्स में डिस्प्ले होगा। सो, इस तरह से हम स्टाइल्स को अपने टेक्स्ट को अप्लाई करते हैं, उसे मॉडिफाई कर सकते हैं और हम एक नया स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। सो, ये था होम टैब का styles group. Thank you.